राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल NitinDeoL में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं धान की एक ऐसी किस्म के बारे में। यदि किसान भाइयों इस किस्म की बुआई रोपाई आप कर लेते हैं तो उत्पादन लगभग 35 से लेकर 36 कुंटल प्रति एकड़ तक आप निकाल सकते हैं। और किसान भाई ये जो दाना है ये मध्यम आकार का इस किस्म का दाना आता है। किसान भाई बहुत कम समय की ये किस्म है और कम पानी की कम पानी देने से भी ये आपको काफ़ी अच्छा उत्पादन निकाल करके दे सकती है। तो किसान भाई वीडियो में आप लगातार बने रहें, मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप जल्द से जल्द प्राप्त कर सकें। किसान भाई अभी तक लगभग 90% किसान भाई ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, तो आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब किसान भाई बात कर लेते हैं इस किस्म के बारे में कि यह किस्म कौन सी है। तो किसान भाई यह किस्म है श्री राम की सुपर चवालीस छियासठ। किसान भाई ये नई किस्म है और ये अभी अभी लॉन्च होने वाली है और इसकी जो जानकारी अभी तक प्राप्त हो पाई है, इसकी जानकारी के अनुसार ये जो है हमारी हाइब्रिड धान की किस्म को भी पीछे छोड़ सकती है। यानी कि हाइब्रिड किस्म का जो हमारे धान होते हैं उनकी पैदावार काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन ये किस्म उन धानों को भी पीछे छोड़ने में सक्षम है और इसका उत्पादन आपको 35 से लेके 36 कुंटल प्रति एकड़ तक आपको ये किस्म निकाल करके दे सकती है। श्री राम सुपर मतलब श्री राम एक ऐसी कंपनी है जो गेहूं और धान दोनों बीजों को बनाती है और काफ़ी अच्छी किस्म ये निकाल करके लाती है। अब मैं इस किस्म के बारे में आपको अन्य जानकारियाँ दे देता हूँ। किसान भाई इस किस्म के दाने का जो आकार है वह मध्यम मोटे मोटा इसका ये धान है, यानी कि मध्यम मोटे तरीके का ये धान आपको देखने को मिलेगा। यदि किसान भाइयों इसके मैं पौधे की ऊंचाई की बात करूं तो इसके पौधे की ऊंचाई किसान भाइयों 115 से लेकर के 120 सेंटीमीटर के आसपास की होने वाली है। यदि मैं इसकी बालियों की बात करूं तो इसकी बालियां लंबी व गुच्छेदार बालियां इसकी आती हैं और लगभग प्रति बाली में 300 से लेकर के 320 दाने प्रति बाली के अंदर देखने को आपको मिल जाएंगे। लगभग किसान भाइयों इसके 1000 दानों का यदि मैं औसतन वजन की बात करूं तो 1000 दानों के अंदर लगभग 23 से लेकर के 25 ग्राम तक का वजन निकाल करके आ रहा है, यानी कि काफ़ी अच्छा उत्पादन ये आपको निकाल करके दे सकती है। अन्य जो हमारी धान की वैरायटी आती है, अन्य जो प्रजातियाँ आती हैं, उन वैरायटियों के मुकाबले इसे पानी की आवश्यकता भी काफ़ी कम होती है। यानी कि जो और वैरायटियों में आप 5 पानी या 6 पानी लगाते हैं तो इसमें आप लगभग 1 या 2 पानी कम भी लगाएंगे तब भी किसान भाइयों ये आपको अच्छी पैदावार निकाल करके दे सकती है। जिन क्षेत्रों में किसान भाइयों कम पानी लगता है या कम पानी की व्यवस्था है, वे किसान भाई भी इसकी रोपाई कर सकते हैं, इसकी बुआई कर सकते हैं। वे किसान भाई इसका उत्पादन लगभग 28 से लेके 30 कुंटल प्रति एकड़ तक आराम के साथ निकाल सकते हैं। बात कर लेता हूं किसान भाइयों इसके पकने की अवधि की। तो इसकी जो पकने की किसान भाइयों अवधि है वो 120 से लेकर के 125 दिन के अंदर ये किस्म पक करके तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से किसान भाइयों ये Shree Ram super 4466 किस्म है, इसकी रोपाई, इसकी बुआई आप एक बार करके दे सकते हैं और काफ़ी अच्छा उत्पादन किसान भाइयों आपको ये किस्म निकाल करके दे सकती है। आप मुझे जानकारी दें, आप मुझे सुझाव दें कि मैं धान की फसल के ऊपर बुआई से लेकर कटाई तक की वीडियो आपको कब पोस्ट करके दूं, कब बनाऊं कि आपको सभी जानकारी उसमें दी जाए कि किस समय पर आपको इसकी रोपाई करनी है, कौन-कौन से खाद रोपाई में डालने हैं, कौन-कौन से स्प्रे बाद में लगाने हैं, कितनी सिंचाइयाँ करनी है, कितने खाद डालने हैं, सभी के बारे में एक कंप्लीट वीडियो मैं आपको बना करके देने वाला हूं। तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो किस किस टाइम पर चाहिए। आपको मेरी वीडियो की जानकारियाँ कैसी लग रही हैं ये भी आप मुझे नीचे सुझाव में बता सकते हैं। फिर मिलेंगे किसान भाइयों एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।